हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। बीए, B.Sc, BCom के सभी सेकेंड ईयर के छात्रों के लिए Foundation Course के अंतर्गत इंग्लिश लैंग्वेज वाले सेशन में दोस्तों, और इंग्लिश वाले लैंग्वेज के इंग्लिश लैंग्वेज के अंतर्गत भी एमसीक्यू सीरीज में दोस्तों आज हम एक नए टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहे हैं, या कहें कि एक नए टॉपिक से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन आंसरों पर डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जाम में आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा देखने को मिले हैं, जिसे हम बोलते हैं misspelt words. Misspelt words का मतलब ये होता है दोस्तों कि किस प्रकार से कुछ वर्ड्स में स्पेलिंग की गलती की जाती है, स्पेलिंग के क्रम में है ना, उस क्रम को आगे पीछे कर दिया जाता है, या इनप्रॉपर तरीके से कुछ वर्ड्स को जो है वहां पर रखा जाता है शब्द के साथ में, तो उनको पहचानते हुए एक स्पेलिंग की जो मिस्टेक होती है ना, उस स्पेलिंग की मिस्टेक को पहचान करके उसको सही ठीक करना ही जो है इसमें प्रथम कार्य होता है। तो कुल मिलाकर के misspelt words के अंतर्गत कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन होंगे दोस्तों। क्वेश्चन में आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, चार ऑप्शनों में से एक वर्ड कोई ऐसा होगा जिसमें स्पेलिंग में कुछ मिस्टेक होगी और उसे आपको पहचानना होगा। तो इसी प्रकार के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर आज हम डिस्कस करेंगे, जिससे कि आपके दृष्टिकोण से भी, एग्जाम के दृष्टिकोण से भी आपके लिए ये सेशन इंपॉर्टेंट हो और सभी क्वेश्चन आंसर आप इजीली जो है वहां पर करेक्ट कर पाए। क्लियर है? तो दोस्तों अगर जो भी नए स्टूडेंट हैं उनको बता दूं मैं कि Foundation Course के अलावा हमारे अन्य विषयों पर भी क्लासेस चल रही है और कुछ सब्जेक्ट कवर कर भी लिए गए हैं। इन सब की लिंक आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। सभी सब्जेक्ट की अलग अलग प्लेलिस्ट हमारे द्वारा बना दी गई है, जिसे आप आसानी से हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के उन्हें देख करके अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। इस सब के अलावा आप टेलीग्राम और Whatsup Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आइए दोस्तों शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहां पर जो है ना कुछ वर्ड, जैसे कि देखिए एक दो क्वेश्चन आप लगाएंगे ना, वहीं से आपको अंदाजा हो जाएगा कि misspelt words के अंतर्गत आपसे किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन बोलता है कि फाइंड दैट misspelt word. अब ये misspelt words में भी क्वेश्चन कई प्रकार से पूछे जाते हैं, क्वेश्चन का फॉर्मेट अलग-अलग होता है और उन सभी फॉर्मेट को मैंने यहां पर लाने, मैं यहां पर लाने का प्रयास किया है। सभी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जिनका मतलब एक ही होगा, लेकिन देखने में क्वेश्चन अलग-अलग लगेगा, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन बोलता है कि फाइंड दैट misspelt word, कहने का अर्थ है कि चार वर्ड आपको यहां दिए गए हैं, चार वर्ड दिए गए हैं, ऑप्शन ए, बी, सी और डी। इनमें से आपको एक ऑप्शन चुनना है और यह बताना है कि इन चार ऑप्शनों में से कौन सा इनकरेक्ट है, कौन सा गलत है स्पेलिंग बेसिस पर। अब एक बात यहां पर ध्यान दीजिएगा, जो नीचे की अब डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है ना दोस्तों, ये आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगी और ये स्पेशली मैंने सिर्फ इसलिए यहां पर डाली है ताकि आप जब पीडीएफ डाउनलोड कर लें तो बाद में जब कभी रिवीजन लगाए तो आप आसानी से समझ सके कि कोई वर्ड को जैसे अभी हम एनालाइज करेंगे तो उनमें से एक वर्ड गलत बताऊंगा तो उस गलत वर्ड वो गलत क्यों है, ये आपको डिस्क्रिप्शन बताती चलेगी हर एक क्वेश्चन के साथ में, ताकि आप आगे आने वाले समय में एग्जाम के पहले जब आप रिवीजन लगाएं तो आपसे कोई गलती ना हो और आपको फट से समझ आ जाए कि ये गलत क्यों था। देखिए पहला वाला जो दोस्तों ऑप्शन है, देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। एक में कहा गया है एडमिरेबल। एडमिरेबल का मतलब होता है एडमिट करना और एडमिट सराह, इसका हिंदी अर्थ की अगर डायरेक्टली बात करें तो एडमिरेबल का हिंदी अर्थ होता है सराहनीय। क्या होता है दोस्तों? सराहनीय। उसी प्रकार से एडमिकेबल, एडमिकेबल और एडमिकेबल का मतलब होता है सौहार्दपूर्ण। कैसा? सौहार्दपूर्ण। वहीं अगर ऑप्शन डी की बात करें तो इंडोमिटेबल, क्या होता है? इंडोमिटेबल। इंडोमिटेबल का मतलब होता है अदम्य, अदम्य, जिसमें अदम्य साहस भरा हो, ठीक है ना। लेकिन यहां पर एक वर्ड दिख रहा है सी और यहां कहा जा रहा है फर्डिमेट, फर्मिडेबल, फर्मिडेबल, ठीक है ना। और ये फर्मिडेबल का बेसिकली अगर देखा जाए तो इसका मत, हिंदी अर्थ होता है दृढ़, है ना, दृढ़ होना। लेकिन इसमें एक स्पेलिंग की गलती है। क्या है? देखिए प्रोनाउंसिएशन बोलने पर तो सेम आ रहा है फर्मिडेबल, ठीक है, लेकिन यहां पर जो ये यू दिख रहा है ना, ये यू नहीं होगा, बल्कि यू के स्थान पर क्या होना चाहिए? ओ होना चाहिए। नीचे डिस्क्रिप्शन क्या बोलती है देखिए, the misspelled word is formidable, मतलब ऑप्शन सी क्या है? misspelt words है। क्यों है? क्योंकि यहां फर्मिडेबल में फर्मिडेबल जो स्पेलिंग है ये गलत है, बल्कि फॉर्मिडेबल होता है। अगर हम ब्रिटिश लैंग्वेज में पढ़ें तो फॉर्मिडेबल होगा, लेकिन एग्जैक्टली अगर इसको हम पढ़ेंगे तो प्रोनाउंसिएशन सेम निकलेगा, फर्मिडेबल। क्लियर है? तो ई के, यू के स्थान पर क्या आना चाहिए था? यू के स्थान पर ओ आना चाहिए था, तो ये स्पेलिंग सही हो जाती। तो ये बारीक सी सावधानियां रखनी है आपको वहां पर, है ना, टिक मारने से पहले बारीक सी सावधानी रखनी पड़ेगी। बात समझ आई? इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो मतलब ये कि इन चार ऑप्शनों में गलत स्पेलिंग कौन से वर्ड की है? ऑप्शन सी गलत है। यू के स्थान पर क्या आना चाहिए था? ओ आना चाहिए था। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है find that misspelled word, same है, चार वर्ड यहां पर दिए गए, यहां पर भी आपको गलत वर्ड चूज करना है, गलत वर्ड ढूंढना है कौन सा होगा। चार है सैक्रेमेंट, सैक्रेमेंट, सेक्रेड, सैक्रिलेज और सैक्रोसेंक्ट, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों सैक्रेमेंट का मतलब होता है, हिंदी अर्थ की अगर बात करें तो हिंदी अर्थ होता है इसका संस्कार। क्या होता है? संस्कार। सैक्रेमेंट का मतलब होता है संस्कार। स्पेलिंग बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। इसी प्रकार से जो ऑप्शन बी बोल रहा है, क्या बोल रहा है? सेक्रेड। सेक्रेड का मतलब होता है पवित्र। क्या होता है? पवित्र। उसी प्रकार से अगर ऑप्शन डी में आते हैं हम, ऑप्शन डी में आते हैं तो यह कहता है सैक्रोसैंक्ट, सैक्रोसैंक्ट, और सैक्रोसैंक्ट का मतलब होता है अपवित्रता। क्या होता है? अपवित्रता, ठीक है, अपवित्र नहीं, अपवित्रता।
क्लियर है? उसी प्रकार से, उसी प्रकार से ऑप्शन सी को अगर हम देखते हैं तो ये भी इसी से जुड़ा हुआ है, अपवित्रता से जुड़ा हुआ है। क्या है? सैक्रिलेज, सैक्रिलेज। जबकि ये स्पेलिंग में, स्पेलिंग इसकी गलत है, स्पेलिंग गलत है। यहां पर ई के स्थान पर क्या आना चाहिए था दोस्तों? आई आना चाहिए था। अगर ये ई के स्थान पर सी आर आई होता, सैक्रिलेज हो जाता, और सैक्रिलेज का मतलब होता है अपवित्रीकरण। क्या होता है? अपवित्रीकरण, हिंदी अर्थ होता है इसका, ठीक है ना। तो सैक्रीमेंट, सैक्रीमेंट, इनका हिंदी अर्थ भी अगर आप याद करते चलेंगे ना तो आप लोग जो है अच्छे से गेस भी कर पाएंगे और इजीली उसको टिक मार पाएंगे, ठीक है ना। तो इनका हिंदी अर्थ भी आप याद करते हुए चले, हिंदी अर्थ भी याद करता हुआ करते हुए चले। सैक्रीमेंट मतलब क्या बताया दोस्तों मैंने? सैक्रीमेंट का मतलब संस्कार, ठीक है। सेक्रेट का मतलब पवित्र, और उसी प्रकार से ये ठीक होने के बाद में सैक्रिलेज, सैक्रिलेज ये राइट स्पेलिंग है सैक्रिलेज। तो सैक्रिलेज का मतलब होता है अपवित्रीकरण और सैक्रोसेंक्ट का मतलब होता है अपवित्रता। इसमें ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? इसका ऑप्शन भी सी एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि सी जो है ये मिस स्पेल्ट है, इसमें स्पेलिंग की गलती है, ई आर के बाद ई नहीं बल्कि आई आना चाहिए था। क्लियर है? चलिए अगला वर्ड देखते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है, choose the misspelled word out of given option. अब प्रश्न सेम है, उद्देश्य सेम है, find that misspelled misspelled word. यहां पर भी आपको मिसस्पेल्ड वर्ड ढूंढना था, और दूसरा भी बोल रहा है कि मिसस्पेल्ड वर्ड ही सर्च करना है आउट ऑफ गिवन ऑप्शन, जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से मिसस्पेल्ड वर्ड को सर्च कीजिए। तो क्या है देखिए ऑप्शन चार, एडवोकेसी, अरिस्टोक्रेसी, डेमोक्रेसी और कर्टेसी। ठीक है, तो यहां एडवोकेसी मतलब क्या होता है? वकालत। एडवोकेट मतलब वकील होता है ना, तो इसी प्रकार से एडवोकेसी तो मतलब वकालत। अरिस्टोक्रेसी की दोस्तों अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा? अरिस्टोक्रेसी की अगर हम बात करें, अरिस्टोक्रेसी, तो अरिस्टोक्रेसी का मतलब होता है यहां पर एक विशेष प्रकार का वर्ग, विशेष प्रकार का वर्ग जिसे हम कह सकते हैं अभिजात वर्ग, ठीक है ना। तो एक वकालत, ऑप्शन ए एडवोकेसी बिल्कुल करेक्ट है स्पेलिंग में। अरिस्टोक्रेसी, अरिस्टोक्रेसी भी करेक्ट है, एक विशेष प्रकार का वर्ग जिसे हम अभिजात वर्ग कहते हैं। डेमोक्रेसी लोकतंत्र ये भी करेक्ट है। बस जो कर्टेसी है दोस्तों, कर्टेसी, तो ये सी नहीं होना चाहिए था, यहां पर एस आना चाहिए था। क्या आना चाहिए था? एस आना चाहिए, तो कर्टेसी होगा, कर्टेसी। और इस कर्टेसी का मतलब हो जाएगा, कर्टेसी का मतलब होता है शिष्टाचार। क्या होता है? शिष्टाचार, ठीक है ना। तो एडवोकेसी that means की वकालत, अरिस्टोक्रेसी मतलब अभिजात वर्ग, डेमोक्रेसी मतलब लोकतंत्र, और कर्टेसी सी के स्थान पर एस आएगा, कर्टेसी इसको ठीक कर, करते हैं तो इसका अर्थ हो जाता है शिष्टाचार। क्लियर है? ठीक है ना। इस प्रकार से आप लोग समझ ही पाएंगे। और नीचे की डिस्क्रिप्शन जो लिखी है ना, ये आपको बाद में बताने में सफलतापूर्वक आपको ये बता पाएगी कि ये ऑप्शन गलत क्यों है, कौन सी स्पेलिंग गलत है। इसलिए मैंने विशेष रूप से ये डिस्क्रिप्शन, एक एक लाइन की डिस्क्रिप्शन नीचे डाली है, ताकि आप अगर एक महीने बाद, दो महीने बाद या एक साल बाद भी रिवीजन लगाएंगे ना, तो आपको दोबारा लेक्चर देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप खुद से समझ जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find that correctly spelled word.
अब यहां पर ध्यान रखना है, पता चले कि यहां पर भी आप लोग क्या करें, मिस स्पेल ढूंढते फिरे, है ना, मिस स्पेल ढूंढते फिरे, गलत ढूंढते फिरे। गलत ढूंढने जाओगे ना तो आपको एक से ज्यादा गलत मिल जाएंगे। ध्यान दे क्वेश्चन पर, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, correctly spelled, correctly spelled word, मतलब ये कि जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं उन ऑप्शन में सही को ढूंढिए। इसका मतलब क्या हुआ कि तीन गलत है और एक सही है, उसी सही को आपको पकड़ना है, उसी सही को आपको देखना है, ठीक है ना। तो देखिए पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन बोलता है, क्या लिखा हुआ है, सरेंडर। सरेंडर बेसिकली क्या सरेंडर सही लिखा है क्या? आपको सोच, सरेंडर क्या सही लिखा है? तो आप कहेंगे बिल्कुल नहीं लिखा सही, कहीं ना कहीं गलती है इसमें। क्या गलती है दोस्तों, यहां पर एक ही आर दिख रहा है जबकि सरेंडर में डबल आर होता है, तो ये गलत हो गया, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा, है ना। हमें सही ढूंढना है यहां पर, और क्वेश्चन उस तरह गलत नहीं ढूंढना, सही ढूंढना है। तो ये स्पेलिंग में गलत है इसलिए गलत हो गया। दूसरे को देखते हैं, ऑप्शन बी को देखें, सरफीट। सरफीट का मतलब क्या होता है, अतिशयोक्ति हो जाना, अतिशयोक्ति, ठीक है। तो अतिशयोक्ति क्या सरफिट सही है? तो दोस्तों यहां पर सरफिट जब लिखते हैं हम तो ये ई पहले आता है और आई बाद में आता है, ठीक है ना। कैसे लिखा आता है, सरफिट, सरफिट, इस प्रकार से लिखा आता है ये सरफिट, ठीक है। इसका मतलब होता है अतिशयोक्ति, तो ये भी गलत है, इसका मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं है। दूसरा देखते हैं suppressor, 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 suppress करना, किसी को दबाना, है ना। सप्रेस मतलब कि दबाना, वो सप्रेसर मतलब दबाने वाला। तो स, क्या हो गया इसका, ये इसका हिंदी अनुवाद होता है दमन करता, जो दमन करता है ना, दमन करता। तो ये स्पेलिंग बिल्कुल करेक्ट है, सप्रेसर ये बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए हमारा आंसर भी ऑप्शन सी होगा, सप्रेसर ही करेक्ट ऑप्शन है तीनों में से। तो ये अच्छा, सुपरमेसी क्या बोल रही है, ऑप्शन डी क्या बोल रहा है, सुपरमेसी लिखा हुआ है। तो सुपरमेसी में गलती क्या है भाई, सुपरमेसी में गलती ये है कि एम के बाद में ये ई नहीं आना चाहिए था, बल्कि ई के स्थान पर ए आता तो ये स्पेलिंग बिल्कुल सही हो जाती है। सुपरमेसी अर्थात क्या हो जाता दोस्तों, सुपरमेसी, है ना, सुपरमेसी, जबकि ये भी गलत है। सर, सुपरमेसी मतलब क्या हुआ, एक विशिष्ट चीज, विशिष्टता, सर्वोच्चता, है ना, उसको हम क्या बोलेंगे, सुपरमेसी, एक सुपर। क्लियर है। तो यहां पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन इसका भी सी ऑप्शन करेक्ट हो रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फाइंड that misspelled word, यहां पर गलत वर्ड ढूंढना है, सही नहीं ढूंढना है। तो admonition, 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 hallucination, hallucination, exaggeration और कॉम्बिनेशन। तो एडमोनिशन, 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 एडमोनिशन का मतलब क्या हुआ, इसका हिंदी अनुवाद होता है वार्निंग, मतलब सॉरी माफ कीजिएगा, चेतावनी, ठीक है। ये वार्निंग का सिनोनिम वर्ड है एडमोनिशन, इसका वार्निंग का। तो हिंदी अनुवाद क्या होगा इसका, चेतावनी।
ठीक है ना, चेतावनी। हिंदी अनुवाद क्या हो गया इसका? चेतावनी। उसी प्रकार से एलुसिनेशन, एलुसिनेशन आपने कई बार ये वर्ड सुना होगा। एलुसिनेशन मतलब क्या होता है? मति को कंट्रोल करना, भ्रमित कर देना, है ना, माइंड को डिस्टर्ब कर देना, भ्रमित कर देना। तो एलुसिनेशन का मतलब हुआ भ्रमित कर देना, मति को भ्रमित कर देना, मस्तिष्क को भ्रमित कर देना, किसी को भ्रम में डाल देना, ठीक है। एलुसिनेशन की स्पेलिंग बिल्कुल करेक्ट है, ये भी गलत नहीं हो सकता। एक्सजरेशन, एक्सजरेशन क्या? एक्सजरेशन, एक्सजरेशन, एक्सजरेशन दोस्तों सरफिट का ही सिनोनिम है, मतलब क्या? अतिशयोक्ति इसका मतलब होता है। लेकिन यहां पर गलती आ रही है कि यहां पर सिंगल जी नहीं आएगा बल्कि एक जी और आएगा, डबल जी होता है। Exaggeration, E X A double G E R A T I O N, exaggeration, इसका मतलब होता है अतिशयोक्ति। कॉम्बिनेशन मतलब, और ऑप्शन डी कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, इसका मतलब होता है संयोजन। ऑप्शन यहां पर भी सी ही करेक्ट हो रहा है। क्या हो रहा है यार, ये पांच क्वेश्चन हो गए, पांच सभी के आंसर सी सी में आ रहा है, क्या बात है। चेक करते हैं एक मिनट, नहीं नहीं ये सब जरूरी नहीं है, ठीक है, मैक्सिमम सी में आ रहा है, पर इट्स ओके ना, हमको समझने, समझना है, कुल मिलाकर के इसको पूरा एक्सप्लेन करना है, समझना है इसे, एक एक वर्ड बाय वर्ड समझते चलिएगा। देखिए एक बात और ध्यान रखिए, पढ़ते वक्त इंग्लिश, विशेष रूप से इंग्लिश लैंग्वेज में जो भी सेशन आप देखते हैं ना, उसकी मेथड को समझिए, है ना। जैसे आप मिस स्पेल्ड वर्ड आप पढ़ रहे हैं तो मिस स्पेल्ड वर्ड की, की जो मेथड है ना, मेथड को समझ लीजिए। बाकी तो आपको बहुत सारे वर्ड आपको पुस्तक में मिल जाएंगे, किताब में मिल जाएंगे, वहां से आप पढ़ करके मैक्सिमम वर्ड्स की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक बार मेथड समझ आ गई ना तो आप कर पाएंगे, कंफ्यूजन पूरी तरह खत-, खत्म हो जाएगी। समझ पा रहे हैं? इसलिए लेक्चर देखने के बाद में आपका जो भी बुक हो ना, उस बुक में मिस स्पेल्ड वर्ड वाले पार्ट को निकालना और एक बार उसको पढ़ना जरूर, कम से कम आधा घंटा लेक्चर देखने के बाद आधे घंटा जरूर किताब को लेकर के बैठिएगा दोस्तों, ताकि आप इस टॉपिक को पूरी तरह से कवर कर पाए। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन आपको इस प्रकार से भी देखने को मिलेगा, इतना लंबा चौड़ा क्वेश्चन भी देखने को मिल सकता है। इसका मतलब कुछ नहीं, मतलब वही है, फाइंड दैट मिस स्पेल्ड वर्ड, मतलब वही होगा, है ना। क्या लिख रहा है देख, क्या बोल रहा है देखिए, in the following questions, in the following questions या इन द फॉलोइंग ऑप्शंस, जो ऑप्शन नीचे दिए गए हैं, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शनों में से our four, four words, uh, four words are given, जी हाँ चार ऑप्शन, चार वर्ड आपको दिए गए हैं, ठीक है। आउट ऑफ विच वन, इनमें से चार दिए गए चार ऑप्शनों में से एक word, which one word is incorrectly spelled, तो कह ये रहा है कि जो चार वर्ड दिए गए हैं इनमें से एक वर्ड गलत, <coughs> सॉरी एक वर्ड गलत रखा गया है।
और उसी गलत वर्ड को आपको ढूंढना है, ठीक है ना। इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, तो find the incorrectly spelled word, ठीक। तो लंबा क्वेश्चन देख करके ना कंफ्यूज मत होइएगा कि यार ये क्या दे दिया, है ना, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। चलिए, तो यहां पर चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन बोलता सर्विलेंस, सर्विलेंस गड़बड़ दिख रही है इसमें, पहले ऑप्शन में ही गड़बड़ दिख रही है, है ना सर। ऑप्शन क्या है? जी हाँ बिल्कुल गलत है, सर्विलेंस ही गलत है, क्योंकि एल के बाद में ये ई नहीं बल्कि ए आएगा तो सर्विलेंस होगा। सर्विलेंस का मतलब क्या होता है? किसी पर नजर रखना, है ना, नजर रखना मतलब निगरानी करना। सर्विलेंस, सर्विलेंस है ना, निगरानी करना, किसी पर नजर रखना, निगरानी करना। उसी प्रकार से स्टफिकेशन, स्टफिकेशन, स्टफिकेशन की स्पेलिंग क्या? स्टफिकेशन, ये बिल्कुल करेक्ट है, स्तब्धता होती है, स्तब्धता। उसी प्रकार से प्रोपेंशियल, प्रोपेंशियल, प्रोपेंशियल का मतलब होता है दोस्तों अधिमानी। क्या होता है? अधिमानी। प्रोपेंशियल का मतलब होता है अधिमानी, डेट्रीमेंटल का मतलब होता है हानिकारक। इनकी स्पेलिंग बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन यहां पर आपका ए सही हो रहा है क्योंकि ए में स्पेलिंग गलत है। डबल एल के बाद में ए आना चाहिए, सर्वेलेंस में ए आएगा, ई नहीं आएगा। क्लियर है? नीचे देखिए डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ भी है कि misspelt word is surveillance. क्यों? क्योंकि ये देखिए ई के स्थान पर, इस ई के स्थान पर क्या क्या दे दिया यहां पर, बोल्ड कर दिया है मैंने, मेरे पीछे आ रहा है, इट्स ओके, बोल्ड कर दिया गया है। देखिए ए को बोल्ड किया हुआ है, है ना, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Next question, in the following question four words are given out of which one word is the incorrectly spelled. चार ऑप्शनों में से एक ऐसा है जिसे स्पेल्ड किया गया है, गलत किया गया है, उसे आपको ढूंढना है, ठीक है ना, उसको आपको ढूंढना है। क्लियर है? तो चार वर्ड है। रिकमेंडेड, रिकमेंडेड मतलब क्या होता है? रिकमेंड करना, किसी को रिकमेंड करना मतलब कि हिंदी में बात करें तो अनुशंसा, है ना, अनुशंसा करना किसी की। दूसरा एल्यूमिनियम, क्या एल्यूमिनियम स्पेलिंग सही है? कुछ लग रहा है गड़बड़? चलिए इसको होल्ड कर लेते हैं दो मिनट के लिए। दूसरा है सेमेट्री, सेमेट्री मतलब कब्रिस्तान, सही है स्पेलिंग। सैटेलाइट सही है क्या? एग्जैक्टली करेक्ट है, उपग्रह, सैटेलाइट का हिंदी अनुवाद होता है उपग्रह। तो यहां पर गलत कौन सा है? एल्यूमिनियम ही गलत है। क्यों? क्योंकि डबल एल नहीं बल्कि सिंगल एल आएगा एल्यूमिनियम में, पढ़ा होगा ना आप लोगों ने, तो एल्यूमिनियम में डबल एल नहीं बल्कि सिंगल एल आता है, इसलिए इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the misspelled word out of given option. Same question है, मतलब वही है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, बीटन, ईटन, स्टोलन, रिटर्न।
<laughs> चारों वर्ब है, चारों वर्ब है और वर्ब का भी थर्ड फॉर्म है। Beat, beat, beaten, eat, eat, eaten, ठीक है ना। स्टोलन सब थर्ड फॉर्म है, रिटर्न सब थर्ड फॉर्म है। अब यहां पर आपको चेक करना, देखिए बीटन की अगर बात करें, बीटन की अगर बात करें दोस्तों, तो बीटन, बीटन, बीट, बीटन बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है स्पेलिंग में। ईट और ई एन बाद में लग गया, ईटन ये भी करेक्ट है, इसमें स्पेलिंग कोई दिक्कत नहीं है। स्टोलन भी करेक्ट है। रिटर्न गलत दिख रहा है यहाँ पर भाई साहब, रिटर्न गलत दिख रहा है क्योंकि डबल टी आती है रिटर्न में। राइट लिखते हैं तो क्या डबल टी आता है ना, तो रिटर्न, रिटर्न ई एन लगा देंगे राइट में, रिटर्न हो जाएगा। तो यहां पर बल्कि सिंगल टी नहीं राइट में, बल्कि डबल टी आना चाहिए था, तो स्पेलिंग मिस्टेक है, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ऑप्शन डी जो रिटर्न है यही मिस स्पेल्ड वर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन है, In the following questions, four words are given, out of which one word is incorrectly spelled. Find the incorrectly spelled word. चार ऑप्शन दिए गए हैं। लाउडेबल, क्या लाउडेबल, लिटरेरी, लीकेज और लोफर। और लाउ जो है दोस्तों लाउडेबल का मतलब होता है, हिंदी अनुवाद की बात करें तो प्रशंसनीय। क्या होता है? प्रशंसनीय। लाउडेबल का हिंदी अनुवाद होता है प्रशंसनीय, स्पेलिंग में कोई गड़बड़ नहीं है। दूसरा है लिटरेरी, लिटरेरी का मतलब होता है साहित्यिक, साहित्यिक, ठीक है, ठीक है। लीकेज, लीकेज में गड़बड़ दिख रही है भाई साहब, ये ई को कहां से आ गया, ई नहीं आना चाहिए था। L E A K A G E leakage तुम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, ये हटा देंगे तो यही हमारा ऑप्शन, यही हमारा आंसर है। जो सी गलत है ना वही हमारा आंसर है, ठीक है। लोफर, लोफर की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, तो ये लीकेज जो है, लीकेज ही हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, leakage. Next and last question देखते हैं। आज के सेशन में भी हमें दस मिस स्पेल्ड वर्ड पर चर्चा करनी थी। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, वही सेम है, मिस स्पेल्ड वर्ड सर्च करना है आपको। रेडियंट, सेलेंट, सेलियंट, वेलियंट और वेलियंट। क्या मतलब होता है? रेडियंट का मतलब होता है, रेडियंट मतलब कि शाइनिंग वाला, मतलब कि दीप्तिमान, चमकदार, दीप्तिमान, ठीक है। सैलिएंट का मतलब होता है यहां पर कुछ विशेष, प्रमुख, है ना। सैलिएंट, साइलेंट नहीं है, सैलिएंट, सैलिएंट, सैलिएंट का मतलब होता है कुछ विशेष, प्रमुख। उसी प्रकार से वैलिएंट का मतलब होता है बहादुर और ब्रिलियंट का मतलब होता है प्रतिभाशाली। ब्रिलियंट का मतलब क्या होता है? प्रतिभाशाली। तो यह ब्रिलियंट में हमें गड़बड़ नजर आ रही है, देखिए डिस्क्रिप्शन में पढ़ लीजिए। ब्रिलियंट में जो ई दिया गया है ना, यही गलत है, ये ब्रिलियंट ई नहीं आएगा बल्कि ए हो जाना चाहिए था इसको। क्लियर है? ब्रिलियंट में ई नहीं बल्कि ए आएगा।
स्पेलिंग ठीक करना पड़ेगा, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से मिस स्पेल्ड वर्ड पर हमने 10 क्वेश्चन आंसर पर डिस्कस किया है। नेक्स्ट सेशन में अगले पार्ट में हम लेकर के आ रहे हैं आपके लिए 10 सेंटेंस। कौन से? जंबल्ड सेंटेंस। जंबल सेंटेंस पर डिस्कस करेंगे, 10 जंबल सेंटेंस देखेंगे और किस प्रकार से जंबल सेंटेंस का मतलब ये होता है कि एक सेंटेंस के सभी शब्दों को जो है अनिश्चित क्रम में, है ना, अनिश्चित क्रम में, अव्यवस्थित क्रम में रख देंगे, दे देंगे और उनको हमें अरेंज करना होगा एक व्यवस्थित क्रम में। ठीक है, अगले वाले सेशन में मैं आपको अरेंज करना सिखाऊंगा। सेंटेंस का अगर थोड़ा ग्रामर और सेंटेंस का थोड़ा बहुत अगर आपको नॉलेज होगा तो आप बहुत व्यवस्थित तरीके से कर पाएंगे। लेकिन मैं प्रयास करूंगा कि अगर आपको ग्रामर का नॉलेज नहीं भी होगा तब भी आप एग्जाम में जंबल सेंटेंस से एक भी क्वेश्चन छोड़ करके ना आए, कंप्लीट ही उसको पूरा करके आएंगे। ठीक है, ओके फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले सेशन में। वो जो भी नए स्टूडेंट हैं मैं उनको जानने से पहले बता दूं कि हमारे द्वारा बीए के ऑलमोस्ट सभी ऑलमोस्ट सभी विषयों को पढ़ाया जा रहा है, जिसे आप जो है प्रॉपर तरीके से हमारी व्हाट्सएप और टेलीग्राम Group को ज्वाइन करके आप आसानी से उन्हें फॉलो कर सकते हैं। सभी लेक्चरों की लिंक आप एक ही स्थान पर अर्थात कि व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर प्राप्त कर सकते हैं। हमारी सभी नोट्स टेलीग्राम और Whatsup Group पर प्राप्त कर सकते हैं। इस सब के लिए करना कुछ नहीं होगा, Group को ज्वाइन करना होगा जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और आप डेली बेसिस पर भी हमारे लेक्चरों को देख करके अपनी तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप सभी का धन्यवाद। Thank you, thank you so much.